Hello dear students, in this video we will discuss the second stanza of the sonnet, sonnet number 73. इस वीडियो में हम Sonnet नंबर 73 का सेकेंड स्टैंजा डिस्कस करेंगे। इसका फर्स्ट स्टैंजा मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ, जिसमें कि मैंने आपको इस पोएम का बैकग्राउंड और थीम काफ़ी विस्तार से बताया था। So I will not be repeating it here. I hope आपने फर्स्ट वीडियो सुन लिया होगा तो वो आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इस Sonnet में, in this sonnet Shakespeare is projecting himself as an old man. अपने आप को एक वृद्ध व्यक्ति के रूप में Shakespeare ने चित्रित किया है इस कविता में। And he is comparing, in the first stanza he has compared himself with an autumn tree. जैसे ऑटम के आ, मौसम में, पतझड़ के मौसम में एक जो पेड़ होता है उसकी जो अवस्था होती है, उसके सारे पत्ते झड़ जाते हैं and it is devoid of lush greens, और फिर सारे पक्षी उसे छोड़कर उड़ जाते हैं। उसी तरह Shakespeare को भी लगता है कि इस उम्र में अब because he has lost his attraction and youth, people have left him. तो कुछ इस तरह के भाव Shakespeare जो हैं वो इस कविता में व्यक्त कर रहे हैं। सेकेंड स्टेंजा में भी कुछ इसी तरह के एक्सप्रेशंस हैं विलियम Shakespeare के। So let us see the second stanza. I will read out. In me thou seest the twilight of such day as after sunset fadeth in the west, which by and by black night doth take away, that's second self that seals up all in rest. Shakespeare कह रहे हैं वो इस सेकेंड स्टैंजा में he is comparing himself to twilight. Twilight हम कहते हैं बेटा जो शाम सूर्य के डूब जाने के बाद और रात्रि होने से पहले के बीच का जो समय होता है, जो लेट इवनिंग जिसे हम कहते हैं, ENGLISH में उसे ट्विलाइट कहते हैं या धुंधुलका भी हम, जिसमें जिस समय बहुत हल्की रोशनी होती है, it is not completely dark but it is not very bright also, बहुत रोशनी नहीं होती पर हल्का हल्की रोशनी होती है और बहुत जल्दी ही फिर डार्क हो जाता है। तो उस पीरियड को, वो जो थोड़ा सा शॉर्ट पीरियड होता है after the sunset and the emergence of complete dark night, पूरी रात होने के पहले का जो थोड़ा सा समय है सूर्य के डूब जाने के बाद, उसको हम कहते हैं ट्विलाइट। तो यहाँ Shakespeare जो है वो अगेन एक और मेटाफर यूज़ कर रहे हैं। मेटाफर आप जानते हैं, जहाँ पर एक तुलना उन्होंने की है अपनी ट्विलाइट समय के साथ। फर्स्ट स्टेंजा में उन्होंने वर्ष का सीज़न, ऑटम सीज़न के एक पेड़ के साथ अपनी तुलना की है, और यहाँ दिन का दिन भी एक वी कैन से यूनिट है, उस उसमें भी चार um, हम कह सकते हैं पीरियड्स हैं। मॉर्निंग होता है, फिर नून है, फिर इवनिंग है और फिर नाइट है। तो यहाँ पर भी उन्होंने अपनी तुलना ट्विलाइट से, लेट इवनिंग के साथ अपनी तुलना की है। और क्या कह रहे हैं आगे देखते हैं। In me thou seest, in me you may see और you may compare. आप मुझे अब at present stage of life, of my life, you may compare me to the to the twilight period of the day. दिन में जो ट्विलाइट पीरियड होता है, जो डार्कर स्टेज ऑफ इवनिंग है, जिसमें एक आफ्टर ग्लो है, डस्क भी इसको कहा जाता है, D U S K, dusk भी कहा जाता है। शाम जो लेट इवनिंग का टाइम है इसको डस्क भी कहते हैं। आफ्टर ग्लो मीन्स सनसेट हो जाने के बाद का समय है, वो इसे आफ्टर ग्लो भी कहते हैं। तो you may compare me, you may see me कि मैं इस समय कहाँ हूँ अपने जीवन में। मैं उस समय हूँ जब मेरा भी सूर्य जैसे अस्त लगभग हो चुका है और बिल्कुल अब रात आने वाली है, जैसे मेरी डेथ होने वाली है, उसके कुछ पहले का समय जो है वो अब मैं वहाँ हूँ। और वो कैसा समय है? As after sunset fadeth in the west. As after sunset, sunset हो चुका है, जैसे मैंने आपको बताया ही कि सनसेट होने के बाद, सूर्यास्त होने के बाद का जो समय है, तो सूर्य तो जा चुका है मगर उसकी थोड़ी सी रोशनी बाकी रह जाती है और वो धीरे धीरे वो रोशनी कहाँ चली जाती है? Faded in the west. Fade माने होता है किसी का रंग कम हो जाना या चमक कम हो जाना। तो यहाँ सूर्य की रोशनी का गायब हो जाना हम समझ सकते हैं। तो you can write it as disappear. तो जो जो लाइट ऑफ द डे है, it disappears in the west direction, क्योंकि सूर्य भी वेस्ट में ही अस्त होता है। तो जो लाइट है उसकी सूर्य की, वो भी वेस्ट में जाकर ही समाप्त हो जाती है। तो इसी तरह I am also proceeding towards the end of my life, मेरा भी I am also going to disappear from this horizon of the world, जिस संसार से मैं भी बहुत जल्दी गायब होने वाला हूँ। इस तरह के विचार हैं Shakespeare के। Which by and by, by and by gradually, धीरे धीरे, धीरे धीरे क्या हो रहा है, ब्लैक नाइट, काली रात, dark night is about to come, about to emerge, काली रात्रि जो है वो अब आने वाली है और ये क्या करेगी, डथ टेक अवे, और वो ये ले जाएगी। Doth means does, D O E S, it will take away, ये ले जाएगी। और क्या ले जाएगी, द रिमेनिंग ग्लिमरिंग लाइट, जो अभी हल्का सा धुंधुलका है, जो हल्की सी बहुत रोशनी है, it will also go away with the dark night, जो काली रात अब आने वाली है। और यहाँ जो इमेजरी है वो Shakespeare is comparing the dark night with the death, मृत्यु के साथ उसकी वो तुलना कर रहे हैं कि अब, अब मेरा भी जैसे ये जो जैसे ही डार्क नाइट आएगी और जो बची कुची रोशनी है दिन की शाम की, ये भी नष्ट हो जाएगी। इसी तरह अब ये डार्क नाइट जो मेरी आने वाली है, उनकी डार्क नाइट क्या है Shakespeare की, his death, it will take away the remaining life, my remaining life और the remaining years of my life, मेरे जीवन के जो बचे खुचा समय है उसको भी अब ये ले जाएगा, ले जाएगी ये जो मेरी मृत्यु आने वाली है। नेक्स्ट लाइन देखिए, death second self, death second self, death यानी मृत्यु, सेकंड इसका दूसरा सेल्फ का मतलब आप समझ सकते हैं यहाँ रूप, जैसे मृत्यु का ही एक दूसरा रूप है और वो क्या है, स्लीप। जब रात्रि में हम सो जाते हैं तो a sleeping person is more और less like a dead person, क्योंकि उस समय वो the person is not in his mind, in his active alert mind, उस समय उसे काफ़ी कुछ चीज़ें पता नहीं चलती हैं। तो ये एक सेकेंड सेल्फ है, मृत्यु का ही एक दूसरा रूप है। और and we generally we all of us sleep in the night, तो रात्रि में हम सो जाते हैं और वो क्या होता है, then the night puts everything at rest. दिन भर हमने जितना कुछ जो कुछ भी किया होता है, इट क्लोजेज द डे, उस दिन का अंत जो है वो रात्र कर देती है। इसी तरह death will close our life, जो हमारा जीवन है इसका जो भी कुछ हमने किया उसका समापन जो है वो डेथ में जाकर हो जाता है। So death, death second self, death की जो एक दूसरा रूप है और वो रूप क्या है बेटा, स्लीप, जो कि कब आती है, रात्रि में, और रात्रि जो है वो अब आने वाली है क्योंकि शाम का समय हो चुका है जैसा कि Shakespeare बता रहे हैं।
And when the night will fall, जब नाइट आएगी, it will seal up, it will put everything all in rest. हर चीज़ को it will close all the accounts. दिन भर के सारे काम धाम जो है, जो अकाउंट है वो हमारा दिन का बंद हो जाएगा। तो फिर नेक्स्ट डे से फिर नेक्स्ट अकाउंट शुरू होगा। इसीलिए इसी तरह हमारे इस जीवन का जो है, जो भी लेखा जोखा अकाउंट है, death will close it all. और रात्रि में ये सब कुछ बंद हो जाएगा। और रात्रि is symbol, night is the symbol of death here. तो यहाँ सेकेंड स्टेंजा में Shakespeare ने अपने जीवन की तुलना एक शाम के धुंधुलके से, ट्विलाइट से की है। जैसे श-, दिन के का एक पक्ष इवनिंग, अ, होती है, लेट इवनिंग जिसको ट्विलाइट है, वहाँ पर ये है। और, अ, दिन ढल चुका है, prime time of his life is already gone and now he is proceeding towards dark night that is death. इसकी तरफ वो आगे बढ़ रहे हैं। तो ऐसा एक इमेजरी Shakespeare ने प्रस्तुत की है। आई होप आपको मैं, uh, I was able to make it under, uh, make it understand to you, uh, easily. Thank you very much. Next stanza में we will discuss the third and fourth, uh, stanza of this, uh, sonnet और इसको हम कंक्लूड करेंगे। Thank you.